नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे veg Manchurian. ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी होती है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने कुछ सब्जियाँ ले ली हैं। आधा कप phoolgobhi, 1 कप pattagobhi और एक चौथाई कप gajar, और सभी को हमने ग्रेट कर लिया है। और इसके साथ ही हम लेंगे एक चौथाई कप शिमला मिर्च, आधा कप प्याज, दो हरी मिर्च, थोड़े से लहसुन की कलियाँ और अदरक, सभी को हमने बारीक कट कर लिया है। और अब हम एक बॉल लेंगे, इसमें सारी सब्जियाँ को मिक्स करेंगे। सबसे पहले इसमें हमने ऐड किया pattagobhi, phoolgobhi और gajar. और अब हम इसमें ऐड करेंगे कटे हुए प्याज, शिमला मिर्च, हरी मिर्च और लहसुन, लहसुन के साथ कुटी हुई अदरक। इन सभी को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके साथ अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन बड़े चम्मच मैदा और सात बड़े चम्मच cornflour. जितना हम मैदा ऐड करेंगे उसका डबल हम cornflour लेंगे, डबल या उससे थोड़ा ज़्यादा। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ चम्मच नमक। आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग नमक ऐड करें और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आप इसे अपने हाथों की सहायता से मिक्स करें और इसमें हमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करना है। हमें इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद आप देख लें कि आपका बॉल बन रहा है कि नहीं। ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमारा बॉल बन रहा है। हमारा मैदा और cornflour का रेशियो बिल्कुल ही परफेक्ट है। अब हम सारे बॉल्स पहले तैयार कर लेंगे।
आप एक बार इस तरीके से veg Manchurian बना करके ज़रूर ट्राई करें और अगर मेरी recipe पसंद आए तो आप कमेंट सेक्शन में जा कर के ज़रूर बताएँ और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये हमने सारे Manchurian बॉल्स बना करके रेडी कर लिए हैं। तो अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। इसके लिए हमने एक कढ़ाई गरम कर लिया है और उसमें हम ऐड करेंगे 1 कप के लगभग mustard oil. आप जो कुकिंग ऑयल खाते हैं आप उसमें फ्राई कर सकते हैं। तेल हमारा गरम हो चुका है तो अब हम एक एक करके बॉल्स उसमें ऐड कर देंगे और हम लो फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे। अगर हम फ्लेम को हाई रखेंगे तो हमारे बॉल्स ऊपर से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे, इसलिए हम इसे लो फ्लेम पे ही गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। आप इस तरीके से एक बार मंचूर veg Manchurian बना करके ज़रूर ट्राई करें और अगर मेरी recipe पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में जा कर के ज़रूर बताएं। हमारे बॉल्स फ्राई हो चुके हैं तो अब हम इसे एक बॉल में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना बढ़िया आया है। हमें इसी तरीके से सारे बॉल्स को फ्राई कर लेना है। ये हमने सारे बॉल्स फ्राई कर लिए हैं। तो अब हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे। इसके लिए हमने एक कढ़ाई में तेल गरम कर लिया, उसमें ऐड करेंगे कटे हुए लहसुन और थोड़े से अदरक। इसे हम थोड़ा चला लेंगे। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे कटी हुई हरी मिर्च, इसे भी हम थोड़ा इसमें मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े बड़े टुकड़ों में कट किया हुआ एक medium size का प्याज। इसे भी एक से दो मिनट के लिए हम भून लेंगे और उसके बाद ऐड कर देंगे कटे हुए शिमला मिर्च। हमने एक छोटा साइज़ का शिमला मिर्च यूज़ किया है। आप क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक हमें बहुत ही कम यूज करना है क्योंकि इसमें अब हम ऐड करेंगे सॉस, तो सॉस में भी नमक होता है। एक बड़ा चम्मच tomato Sauce, आधा चम्मच चिली सॉस और एक चौथाई चम्मच हमने soya sauce ऐड किया है और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। इसके बाद हमने एक चौथाई कप spring onion ऐड किए हैं और इसे भी हम दो मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। और अब हम ऐड करेंगे एक गिलास पानी।
और इसे थोड़ा बॉईल होने देंगे। अब हम एक कटोरी लेंगे, उसमें हम ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच cornflour और इसमें थोड़ा पानी ऐड करके हम इसका एक पतला घोल तैयार करेंगे। हमें बहुत अच्छे से मिक्स करते हुए इसका एक पतला घोल तैयार करना है, क्योंकि ग्रेवी अभी हमारी बिल्कुल पानी पानी है तो इसे हमें थोड़ा गाढ़ा करने के लिए अब हम इसमें घोल डाल देंगे और इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और इसे लगातार चलाते हुए हमें पकाना है। और जब इसमें अच्छे से उबाल आ जाएगा तो हम इसमें Manchurian बॉल्स को ऐड कर देंगे। ये देखिए, ग्रेवी में उबाल आ गया है तो हम अब इसमें सारे बॉल्स को ऐड कर देंगे और इसे भी दो से तीन मिनट तक के लिए पकने देंगे। देखिए, ग्रेवी हमारी गाढ़ी हो चुकी है, यानी हमारा Manchurian बन कर के तैयार है। अब हम इसे एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप एक बार veg Manchurian इस तरीके से बना करके ज़रूर ट्राई करें और अगर मेरी recipe पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें हमारी recipe आपको कैसी लगी। ये देखिए, अब हमारी Manchurian सर्व करने के लिए रेडी है। मैं आपको एक कट करके दिखा रही हूँ, ये कितनी सॉफ्ट बन करके तैयार हुई है। आप एक बार ज़रूर बना करके ट्राई करें। मुझे उम्मीद है कि आपको और आपके बच्चों को काफ़ी पसंद आएगी।